नमस्कार, welcome to KALKA IAS ACADEMY. KALKA IAS ACADEMY Bhopal में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि क्या है नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019। दिसंबर की शुरुआत में मोदी सरकार के गृह मंत्री अमित शाह ने नागरिकता संशोधन बिल सीएबी सदन में पेश किया था, जो दोनों सदनों लोकसभा और राज्यसभा में काफ़ी चर्चा के बाद से पास हुआ और उसके बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के साथ ही 12 दिसंबर 2019 को ये नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 CAA 2019 बन चुका है। नागरिकता संशोधन कानून 2019 के तहत भारत के तीन पड़ोसी देशों पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से आए अल्पसंख्यक शरणार्थियों को भारत की नागरिकता दी जाएगी, जिससे वे भारत में अपने धर्म का स्वतंत्रता से पालन करते हुए एक सम्मानजनक जीवन व्यतीत कर सकेंगे। आइए अब देखते हैं कि कौन है ये अल्पसंख्यक शरणार्थी। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में अल्पसंख्यक धर्मों के वे लोग इन शरणार्थियों में शामिल हैं जो धर्म के आधार पर हुए भेदभाव, अभद्र व्यवहार, हीन भावना और धर्मांतरण जैसे उत्पीड़न के शिकार हैं। इन तीनों देशों में हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाई धर्मों के लोग अल्पसंख्यक हैं। इसमें मुस्लिम को क्यों नहीं किया गया शामिल? तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश तीनों देशों में इस्लाम को मानने वाले यानी मुस्लिम अनुयायियों की जनसंख्या मेजोरिटी में है, ज़्यादा है, अर्थात वे इन देशों में धार्मिक आधार पर बहुसंख्यक हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में इस्लाम आधिकारिक तौर पर राज्य का धर्म माना गया है, जबकि बांग्लादेश की जनसंख्या में 90% से ज़्यादा लोग इस्लाम को मानते हैं। भारत में लागू हुआ नागरिकता संशोधन कानून 2019 इन तीनों पड़ोसी देशों के सिर्फ धार्मिक अल्पसंख्यकों को ही भारत की नागरिकता का पात्र मानना है। यही कारण है कि मुस्लिम अनुयायियों को इस कानून में शामिल नहीं किया गया है। किन लोगों के लिए है ये कानून? नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 सिर्फ अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के धार्मिक अल्प-, अल्पसंख्यकों के लिए है। इन देशों के छह धर्म के अल्पसंख्यकों को भारत की नागरिकता मिलने का रास्ता इससे खुला है। ये छह धर्म हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, ईसाई और पारसी हैं। इसके तहत 31 दिसंबर 2014 या उससे पहले भारत आने वाले पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के छह धर्मों के अल्पसंख्यकों को घुसपैठिया नहीं माना जाएगा, बल्कि उन्हें शरणार्थी मानते हुए भारत के नागरिक के तौर पर स्वीकार किया जाएगा।
तो दोस्तों, ये तो थी आज की संक्षिप्त जानकारी नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।